Hello friends, welcome to Mamma's world. Friends, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी winter का समय है, हम खुद बहुत ओढ़ के पहन के रखते हैं ताकि हमें सर्दी जुकाम ना हो जाए। हम कुछ ठंडा नहीं खाते हैं ताकि हमें सर्दी ना हो जाए। और घर में जब छोटा बच्चा होता है तो हमें सबसे ज़्यादा टेंशन उसी की होती है। हम उसे बहुत ओढ़ा कर पहना कर रखते हैं ताकि हम उसे सर्दी जुकाम ना हो और हम उसे ठंड से बचा सकें। तो आज के इस video में मैं आपको यही बताऊंगी कि ऐस किन बातों का ध्यान रख के आप आपके बच्चे को सर्दी जुकाम से बचा सकते हैं और winter में आपके baby की केयर कर सकते हैं। इससे पहले जो मेरा video था, मैंने उसमें आपको बताया था कि न्यू वो जो न्यू mamma's होती हैं, जिन्हें पता नहीं होता है कि उन्हें क्या-क्या करना चाहिए और जिनका baby 0 से 6 मंथ के बीच में या उससे बड़ा और ब्रेस्ट फीड कर रहा है, तो उन्हें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि उनके बच्चे को सर्दी जुकाम ना हो, वो सारी बातें मैंने आपको अपनी उस video में बताई थी। और इस video में मैं आपको बताऊंगा, बताऊंगी कि आप आपकी baby की केयर कैसे कर सकते हैं, आपको उनके लिए किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आप उन्हें सरदी से बचा सकें। तो चलिए हम video स्टार्ट करते हैं। लेकिन इसके पहले अगर आप न्यू व्यूअर्स हैं, आपने video, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक कीजिए। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिसे फॉलो करके आप आपके baby को सर्दी जुकाम से बचा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको कोशिश करना चाहिए कि आपका जो रूम है वो ज़्यादा ठंडा ना हो, उसका टेम्परेचर ठंड के समय आपको बढ़ा के रखना चाहिए। आप ठंड के समय कोशिश करें कि आपका जो रूम है जहाँ baby रहता है वह गर्म हो। उसके लिए आप रूम हीटर का भी यूज़ कर सकते हैं और रूम को गर्म कर सकते हैं। अगर रूम का टेम्परेचर सही होगा तो baby को सर्दी जुकाम होने के चांसेस भी बहुत कम होंगे। अब बहुत से लोग सोचते हैं कि ठंड का मौसम है तो baby को नहलाएं या नहीं नहलाएं। वैसे तो baby को रोज़ नहलाना चाहिए, लेकिन अगर ठंड का समय है, winter का समय है, तो आप baby को एक दिन छोड़ के भी नहला सकते हैं। बस ध्यान रखें कि baby को ज़्यादा समय तक पानी में ना रखें और baby को नहलाने के लिए आप ज़्यादा गर्म पानी का यूज़ भी ना करें कि बहुत ठंड है और आपने बहुत ज़्यादा गर्म पानी ले लिया। आपको नॉर्मल गुनगुना पानी ही लेना चाहिए। या फिर आपको लग रहा है कि ठंड बहुत ही ज़्यादा है तो आप baby को स्पंज बाथ भी दे सकते हैं। मीन्स आप baby को नहलाने के लिए स्पंज का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास स्पंज नहीं है तो आप किसी कप-, कॉटन के कपड़े का यूज़ करके भी baby को नहला सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि स्पंज बाथ क्या होती है। स्पंज बाथ आप किसी भी स्पंज को लेकर गुनगुने पानी में उसे डुबो कर baby के शरीर को उससे पोंछ सकते हैं, अगर आपको लग रहा है कि ठंड बहुत ज़्यादा है उस कंडीशन में।
भले ही ठंड हो, सर्दी हो या बारिश का समय हो, हमें बेबी की साफ़ सफाई का बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए। इसलिए हमें बेबी को नहलाना बहुत ज़रूरी होता है। और आप कोशिश करें कि जो बेबी के कपड़े होते हैं उन्हें रोज़ चेंज करें। अब दूसरी टिप्स है बेबी की मालिश को लेकर। अब बहुत से लोग सोचते हैं कि ठंड का मौसम है, बेबी की मालिश कैसे करें, लेकिन आपको बेबी की मालिश करनी चाहिए, उससे बेबी को और गर्माहट मिलती है। लेकिन आप उसके लिए ऐसी जगह पे सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे सनरेज़ आ रही हो, सूरज की किरणें आ रही हो, वो जगह थोड़ी गर्म हो, या आप किसी बंद कमरे में भी जहाँ पे बिल्कुल हवा नहीं आ रही हो वहाँ पे भी आप बेबी की मसाज कर सकते हैं। आप उसके लिए ऑलिव ऑयल, सरसों का तेल, आलमंड ऑयल किसी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप winter के समय कोकोनट ऑयल का यूज़ ना करें। और बेबी की मालिश ज़रूर करें, उससे बेबी को भी बहुत अच्छा लगेगा और उसकी शरीर में गर्मी भी बनी रहेगी। और winter के समय बेबी को अच्छे से गर्म कपड़े में लपेट के रखें, उसे अच्छे गर्म कपड़े पहनाएं। लेकिन बहुत से लोग क्या करते हैं, गर्म कपड़े पहनाने के चक्कर में बेबी को कपड़े पे कपड़े, कपड़े पे कपड़े पहनाते ही रहते हैं। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप बेबी को बहुत सारा कपड़े पहना दोगे तो उसे भी अनकंफर्टेबल फील होगा और वो रोने लगेगा। आप बेबी को गर्म कपड़े पहनाएं, लेकिन ऐसे गर्म कपड़े जो जिससे उसे भी कंफर्टेबल फील हो। और आप जब भी बेबी को कोई वुलन कपड़ा पहनाएं तो उसके अंदर एक कॉटन का कपड़ा ज़रूर पहनाएं, क्योंकि आप अगर बेबी को डायरेक्ट वुलन के कपड़े पहनाएंगे तो उसे रेसेस हो सकते हैं, इसलिए अंदर एक कॉटन का कपड़ा ज़रूर पहनाएं। और आप winter के समय तरह तरह के जो बेबी शॉप आते हैं, शैम्पू आते हैं, उनका यूज़ ना करें। अगर आप तरह तरह के शैम्पू और साबुन का यूज़ करेंगे तो उससे बेबी को एलर्जी हो सकती है। आप किसी एक साबुन का यूज़ करें जो अच्छी क्वालिटी का हो, अच्छी कंपनी का हो। आप आपके बेबी के लिए अच्छे से अच्छा प्रोडक्ट परचेज़ करें और उसी से अपने बेबी को नहलाएं। और बेबी की स्किन को अच्छी तरह मॉइस्चराइज़ करें, उसकी स्किन पे अच्छी तरह मॉइस्चराइज़र लगाएं बेबी, क्योंकि ठंड के समय बच्चों की स्किन का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि उनकी जो स्किन होती है वो बहुत ही सेंसिटिव होती है, इसलिए आप उसे अच्छी तरह मॉइस्चराइज़र करके रखें। आपको एटलीस्ट उन्हें सुबह और शाम दो बार मॉइस्चराइज़र लगाना चाहिए ताकि बेबी की स्किन अच्छी तरह मॉइस्चराइज रहे। और अगर आप जानना चाहते हैं कि मैं अपने बेबी के लिए कौन से प्रोडक्ट का यूज़ करती हूँ तो मैं आपको उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाके इसे परचेज़ कर सकते हैं।
और आप winter के समय baby के daiper का भी बिल्कुल ध्यान रखें। अगर baby का daiper फुल हो गया, उसमें से पानी लीकेज होने लग जाएगा तो baby गीला हो जाएगा और उससे भी उसे srdi हो सकती है। तो आप उसके daiper का भी अच्छी तरह ध्यान रखें, उसे टाइम टू टाइम चेक करते रहें। और daiper पहनाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए उसके लिए मैं एक अलग सेपरेट वीडियो बना चुकी हूँ, तो आपको उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप उस वीडियो को भी देख जाके ज़रूर देखिएगा। और आप जब भी आपके baby को daiper पहनाएं उन चीज़ों को ज़रूर फॉलो करिएगा ताकि आपके baby को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और आप जब भी baby को रात में सुलाएं तो ध्यान रखें कि उस पर ज़्यादा कंबल या रजाई ना डालें, आपका उतना ही उड़ाएं उसे जिससे वो आसानी से सांस ले सकें। बस आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपका रूम का टेम्परेचर जो है वो गर्म हो, वो अच्छा हो, baby को वहाँ पे ठंड ना लगे। अगर आप उसे ज़्यादा उड़ा देंगे तो भी उसे कंफर्टेबल फील नहीं होगा और वो फिर रोएगा। तो इन सारी चीज़ों को आप winter में बिल्कुल ध्यान रखें। और winter के समय baby को अच्छी तरह कवर करके रखें, उसे हाथों में, पाँव में सॉक्स पहना के रखें ताकि उसके पैर और हाथ ठंडे ना रहें। Baby के कान को अच्छे से कवर करके रखें, उसे टोपी पहना के रखें ताकि उसे ठंडी हवा ना लगे। अगर अगर आप इन सारी बातों का winter के समय ध्यान रखेंगे तो आप winter के मौसम में अपने baby की अच्छी तरह केयर कर सकेंगे। और फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि ठंड में बहुत सी बार बच्चों का ठंड की वजह से भी पेट दर्द होने लग जाता है, तो उस कंडीशन में आप बच्चे को अजवाइन और गुड़ का काढ़ा काढ़ा बनाकर भी दे सकते हैं। उससे बच्चे को बहुत ही आराम मिलेगा और उसका पेट दर्द भी नहीं होगा। और अगर बच्चे को srdi हो रही है तो उससे उससे उसकी srdi में भी उसे आराम मिलेगा। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.